हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम जो टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो है Benign Prostate Hyperplasia, जिसको शॉर्ट में BPH भी बोलते हैं। तो इससे पहले अपन थोड़ा बहुत प्रोस्टेट ग्लैंड के बारे में पढ़ लेते हैं। तो आप लोगों को पता होगा प्रोस्टेट ग्लैंड जो होती है वो मेल्स में प्रेजेंट होती है और कहाँ प्रेजेंट होती है, जो मेल यूरिथ्रा होता है उसके जस्ट बैक साइड में प्रेजेंट होती है और यूरिथ्रा के दोनों तरफ इसकी लोब्स प्रेजेंट होती है। दूसरा, जो यूरिनरी ब्लेडर है उसके नीचे की तरफ प्रेजेंट होती है। अब इसका फंक्शन क्या होता है, जो प्रोस्टेट ग्लैंड होती है वो सीमन में जो फ्लूइड प्रेजेंट होता है वाइट कलर का, उसके फॉर्मेशन में हेल्प करती है या उसको सीक्रेट करती है। तो ये तो बात हो गई नॉर्मल प्रोस्टेट की। अब अपन बात करें Benign Prostate Hyperplasia की, तो ये एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें प्रोस्टेट ग्लैंड में हाइपरप्लाजिया हो जाता है, मींस प्रोस्टेट ग्लैंड में एनलार्जमेंट हो जाता है। तो आप ये दूसरी जो स्ट्रक्चर देख रहे हैं इसमें प्रोस्टेट ग्लैंड एनलार्ज हो गई है। अब जो यहाँ पे एनलार्जमेंट हुआ है उस वजह से यहाँ पे क्या प्रॉब्लम देखने को मिलती है कि जो यूरिथ्रा जो यहाँ प्रेजेंट था उसमें क्या हुआ, ब्लॉकेज हो गया। मतलब ये यूरिथ्रा क्या करती है, सप्रेस कर देती है, जिस वजह से यूरिथ्रा का जो पाथवे होता है वो नेरो हो जाता है। अब जो ये पाथवे नेरो हुआ है उस वजह से क्या कॉम्प्लिकेशन होगी, यूरिनरी ब्लेडर से यूरिन पास आउट नहीं हो पाएगा। ठीक है, यहाँ से जो यूरिन नॉर्मली पास आउट होता है यूरिथ्रा में वो पास आउट नहीं हो पाएगा। तो इस कंडीशन को बोलते हैं Benign Prostate Hyperplasia. तो अपन जैसे इसके नोट्स के बारे में देख लेते हैं, तो इसमें फर्स्ट पॉइंट है इट इज़ एनलार्जमेंट और hypertrophy of prostate gland. Means BPH क्या है, एक ऐसी कंडीशन है जिसमें प्रोस्टेट ग्लैंड में हाइपरप्लाजिया या एनलार्जमेंट हो जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है the prostate gland enlarges extending upward into bladder and obstructing the outflow of urine. जैसा मैंने आपको बताया, जो प्रोस्टेट ग्लैंड एनलार्ज हो जाती है उसके बाद ये क्या करती है, यूरिन के आउटफ्लो को ब्लॉक करने लग जाती है। नेक्स्ट पॉइंट है incomplete emptying of bladder and urinary retention leading to urinary stasis may result in hydronephrosis, hydroureter and UTI. इस पॉइंट का मीन ये है कि अब जो ब्लॉकेज हुआ है, जो प्रोस्टेट ग्लैंड सप्रेस कर रही है यूरिथ्रा को, उस वजह से क्या होगा कि प्रॉपरली जो है यूरिनरी ब्लेडर से यूरिन आगे नहीं जा पाएगा, आगे फ्लो नहीं होगा। तो ये जो फ्लो बंद हो रहा है, यूरिनरी रिटेंशन हो रहा है, जिस वजह से क्या प्रॉब्लम्स देखने को मिलेगी। फर्स्ट वन है hydronephrosis, मीन्स किडनी के अंदर यूरिन जो है या फ्लूइड है उसका लेवल ज़्यादा हो जाएगा, आगे फ्लूइड नहीं जा पाएगा तो किडनी में ही फ्लूइड का लेवल एक्सेसिव हो जाएगा, जिसको बोलेंगे hydronephrosis. Second one hydroureter means जो यूरिटर्स है उनमें डायलेशन हो जाएगा। यूरिटर आपको पता है किडनी से जो है यूरिनरी ब्लेडर में जो आते हैं यूरिटर्स, तो यूरिटर्स में भी डायलेशन हो जाएगा, फ्लो मतलब जो फ्लूइड है उसका लेवल ज़्यादा होने की वजह से, तो उसको बोलेंगे हाइड्रोयूरिटर। एंड यहाँ पे UTI भी हो सकता है, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन। तो ये आपको समझ में आ गया कि जो भी ग्लैंड एनलार्ज हो रही है प्रोस्टेट ग्लैंड, उस वजह से क्या होगा, यूरिन पास आउट नहीं हो पाएगा, जिस वजह से तीन प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। किडनीज में ओवरफ्लो हो जाएगा फ्लूइड का, जो यूरिटर है वो डायलेट हो जाएंगे और यूरिनरी ट्रैक्ट में इन्फेक्शन हो सकता है। तो ये कॉम्प्लिकेशंस यहाँ पे देखने को मिल सकती है BPH में। ओके, तो ये तो बात हो गई जनरल डेफिनेशन की। अब अपन बात करें कॉजेज या रिस्क फैक्टर्स की जिन वजह से BPH अकर होता है। तो इसमें फर्स्ट पॉइंट है the exact cause is unknown but studies suggest hormonal involvement like testosterone and DHT. जो एग्जैक्ट रीज़न है कंडीशन कोज होने का वो अननोन है, बट यहाँ पे कुछ स्टडीज़ में सजेस्ट किया गया है, रिसर्च में बताया गया है कि यहाँ पे हार्मोनल इम्बैलेंस की वजह से ये कंडीशन कोज होती है। और कौन से हार्मोन इसमें इन्वॉल्व होते हैं, टेस्टोस्टेरोन एंड DHT, dihydro testosterone. जो DHT होता है ये एक तरह का मेटाबॉलिक प्रोडक्ट होता है टेस्टोस्टेरोन का, और ये जनरली जो हमारे हेयर फॉलिकल्स है, हमारे जो प्रोस्टेट ग्लैंड और बॉडी के अदर पार्ट्स में भी ये पाया जाता है। तो अगर इसका लेवल ज़्यादा हो रहा है वहाँ पे तो उस वजह से प्रोस्टेट ग्लैंड में एनलार्जमेंट हो सकता है। इसकी वजह से हेयर लॉस भी होता है लेवल ज़्यादा हो जाने की वजह से। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पे BPH is common in men older than forty years. अब जो ये कंडीशन देखने को मिलती है ये ज़्यादातर 40 साल से ज़्यादा लोगों में देखने को मिलती है। जिन लोगों की 40 साल से ज़्यादा एज हो गई है उनमें ये कंडीशन ज़्यादा देखने को मिल सकती है। ओके, तो ये तो बात हो गई यहाँ तक कॉजेज़ की। नेक्स्ट यहाँ पे बात आती है डाइट की। Some studies suggest people who consume greater protein in diet may prone to BPH. अब कुछ रिसर्च स्टडीज़ में ये भी पता लगा है कि जो लोग हाई प्रोटीन डाइट लेते हैं, जो अपनी डाइट में प्रोटीन की मात्रा ज़्यादा लेते हैं, जो मतलब जिम वगैरह भी जाते हैं वो भी डाइट ज़्यादा लेते हैं प्रोटीन की, तो उन लोगों में प्रोस्टेट हाइपरप्लाजिया होने के चांस ज़्यादा होते हैं। ओके, तो ये तो बात हो गई Causes एंड रिस्क फैक्टर्स की। अब अपन बात करते हैं यहाँ पे Pathophysiology की। तो जो भी इटियोलॉजिकल फैक्टर्स होते हैं, जो रिस्क फैक्टर्स होते हैं लाइक हार्मोनल इम्बैलेंस या इंक्रीजिंग एज या डाइट, उस वजह से होता क्या है कि यहाँ पे दो एंजाइम आते हैं, एक तो आता है एरोमेटेज और एक आता है फाइव अल्फा रिडक्टेज। इन दोनों एंजाइम की जो एक्टिविटी होती है वो इंक्रीज हो जाती है। अब बात आती है कि एंजाइम करते क्या हैं, तो जो एरोमेटेज होता है ये एंजाइम एस्ट्रोजन का फॉर्मेशन करता है। मेल्स में जो एस्ट्रोजन हार्मोन होता है उसकी एक फॉर्म प्रेजेंट होती है एस्ट्राडियल। एस्ट्राडियल जो होता है वो एक तरह का एस्ट्रोजन का फॉर्म होता है जो मेल्स में सेक्सुअली एक्टिविटीज़ में हेल्प करता है। सेकंड वन यहाँ पे जो आता है फाइव अल्फा रिडक्टेज, ये क्या करता है, ये टेस्टोस्टेरोन से डीएचटी फॉर्म करता है, यानी डाईहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन का फॉर्मेशन करता है टेस्टोस्टेरोन से। ओके, तो यहाँ पे इन दोनों की अगर एक्टिविटी इंक्रीज होगी तो इस वजह से क्या आगे मैकेनिज्म होगी, जो डीएचटी है और जो एस्ट्रोजन है इनका लेवल इंक्रीज हो जाएगा। डाईहाइड्रोटेस्टेरोन और एस्ट्रोजन इन दोनों का लेवल ब्लड में क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। अब इस वजह से आगे क्या होगा कि जो प्रोस्टेट ग्लैंड की सेल्स है उनका फॉर्मेशन ज़्यादा होने लग जाएगा, हाइपरप्लाजिया की कंडीशन यहाँ पे होने लग जाएगी। ओके, तो आप लोगों को ये मैकेनिज्म समझ में आ गई। जो भी पॉजिटिव फैक्टर्स होंगे उन वजह से होता क्या है कि जो फाइव अल्फा रिडक्टेज एंजाइम और जो एरोमेटेज एंजाइम है इनका लेवल या इनकी एक्टिविटी इंक्रीज हो जाती है, जिस वजह से डीएचटी और एस्ट्रोजन का लेवल ब्लड में इंक्रीज हो जाता है और जिस वजह से प्रोस्टेट ग्लैंड की सेल्स में भी एबनॉर्मली इंक्रीज हो जाती है ग्रोथ। ओके, नेक्स्ट यहाँ पे क्लिनिकल फीचर्स की बात करें तो इसमें फर्स्ट वन है prostate is large, rubbery and non tender. जो प्रोस्टेट ग्लैंड होगी वह तो लार्ज हो जाएगी, रबरी नेचर की रहेगी, दूसरा नॉन टेंडर रहेगी, मीन्स टेंडरनेस फील नहीं होगी उसमें। सेकंड वन है हेजिटेंसी इन स्टार्टिंग यूरिनेशन। जब पर्सन यूरिनेशन करेगा तो उसको हेजिटेंसी फील होगी, क्योंकि एक तो प्रेशर है इंक्रीज है वहाँ पे, दूसरा पेन भी हो रहा है पर्सन को, इस वजह से वो यूरिन प्रॉपरली तरीके से पास आउट नहीं कर पाएगा। थर्ड वन है इंक्रीज फ्रीक्वेंसी ऑफ यूरिनेशन। जो यूरिनेशन की फ्रीक्वेंसी है वो इंक्रीज हो जाएगी, बार बार पर्सन को यूरिन लगेगा। नेक्स्ट वन है नोक्चूरिया। नाइट के अंदर जो है ऑटोमेटिक पर्सन का यूरिन जो है पास आउट हो जाएगा, बेड वेटिंग की प्रॉब्लम यहाँ देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट वन है अर्जेंसी। अर्जेंसी का मीन ये है कि जो ब्लेडर में प्रेशर ज़्यादा रहेगा उस वजह से पर्सन को बार बार यूरिन फील करने के सेंसेशंस होंगे, मीन्स बार बार उसको ऐसा लगेगा कि मेरे को यूरिन आ रहा है, मेरे को यूरिन करना है, क्योंकि वो प्रेशर है जो ब्लेडर में वो ज़्यादा रहेगा।
नेक्स्ट वन है एब्डोमिनल स्ट्रेनिंग। अब जो यहाँ पे यूरिनरी ब्लेडर में प्रेशर है उस वजह से क्या होगा कि जो एब्डोमिनल मसल्स है जो सपोर्ट प्रोवाइड करती हैं उनमें स्ट्रेचिंग हो जाएगी और रप्चर होने के चांस भी हो सकते हैं, जिसके लिए क्या यूज़ होता है term abdominal straining. Next one है यहाँ पे sensation of incomplete emptying of bladder. Person को बार बार ऐसा फील होगा जब भी वो यूरिनेशन करेगा तो उसके बाद ऐसा लगेगा उसको कि मेरा जो यूरिनरी ब्लेडर है वो पूरी तरह से खाली नहीं हुआ है, मेरा यूरिन पूरी तरह से पास आउट नहीं हुआ है। नेक्स्ट वन है फेटिगनेस, वीकनेस रहेगी पर्सन को, पेल्विक डिस्कम्फर्ट यहाँ पे रहेगा, भारीपन रहेगा पेल्विस एरिया में। नेक्स्ट वन एजोटेमिया यहाँ पे रहेगा, मीन्स ब्लड में यूरिया और नाइट्रोजन प्रोडक्ट्स का लेवल इंक्रीज हो जाएगा, जिसके लिए टर्म यूज़ होता है एजोटेमिया। और लास्ट यहाँ पे क्लिनिकल फीचर है रीनल फेलियर। रीनल फेलियर कब होगा? अगर क्रोनिक टाइम तक यूरिनरी रिटेंशन रहता है, मीन्स लंबे टमे सॉरी लंबे टाइम तक पेशेंट का जो यूरिनरी रिटेंशन है वो परसिस्ट है, मीन्स अगर टाइमली ट्रीटमेंट नहीं किया जाए तो क्या होगा, एक टाइम ऐसा आएगा जब रीनल फेल भी हो सकता है, मीन्स किडनी फेल हो सकती है। ओके, तो ये बात हो गई क्लिनिकल फीचर्स की। अब अपन बात करते हैं इसके डायग्नोसिस की। तो इसमें फर्स्ट वन है हिस्ट्री कलेक्ट करेंगे पेशेंट की, जो प्रेजेंट पास्ट मेडिकल हिस्ट्री है, family history. Okay, next one है फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे। Third one digital rectal examination करेंगे। इसमें करते क्या है डॉक्टर कि जो रेक्टम एरिया है वहाँ से फिंगर इंसर्ट करके जो पेल्विक एरियाज है, जो पेल्विक पार्ट्स है उनको फील किया जाता है। तो इसमें प्रोस्टेट ग्लैंड को अगर फील करेंगे, प्रेशर डालेंगे तो उसमें स्वेलिंग प्रेजेंट रहेगी। नेक्स्ट वन है डायग्नोसिस प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन। ये एक तरह का प्रोटीन होता है जो नॉर्मली प्रोस्टेट ग्लैंड में प्रेजेंट होता है, बट जो प्रोस्टेट हाइपरप्लाजिया कंडीशन रहेगी इसमें क्या होगा, इसका लेवल इंक्रीज हो जाएगा। तो अगर ये टेस्ट करेंगे और उसमें अगर इसका लेवल इंक्रीज मिलता है तो यहाँ पे हाइपरट्रोफी की प्रॉब्लम है। ओके, नेक्स्ट वन है अल्ट्रासोनोग्राफी यहाँ कर सकते हैं प्रोस्टेट ग्लैंड को विजुअलाइज करने के लिए। नेक्स्ट वन है यूरिन एनालिसिस। अब यहाँ पे यूरिन एनालिसिस क्यों करेंगे, हिमेचूरिया के लिए और UTI के लिए, मीन्स यूरिन में ब्लड प्रेजेंट तो नहीं है, दूसरा इन्फेक्शन की कंडीशन तो नहीं है, इन दोनों को मेजर करने के लिए यूरिन एनालिसिस करेंगे। तो ये बात हो गई डायग्नोसिस की। अपन बात करते हैं इसके मैनेजमेंट की। तो इसमें फर्स्ट वन आता है मेडिकल मैनेजमेंट, जिसमें एक ड्रग्स आती है अल्फा ब्लॉकर्स। जो ब्लड वेसल्स होती हैं उन पे एक रिसेप्टर्स पाए जाते हैं जिनको बोलते हैं अल्फा एड्रीनर्जिक रिसेप्टर्स। तो ये ड्रग क्या करती है, उन रिसेप्टर्स को ब्लॉक कर देती है, जिस वजह से जो ब्लड वेसल्स है उनमें डायलेशन हो जाता है। अब इसमें कौन कौन सी ड्रग्स आती है, एक तो है अल्फ्यूजोसिन, दूसरी है डोक्साजोसिन। ओके, नेक्स्ट वन यहाँ पे आती है drugs five alpha reductase inhibitors. अब आपको मैंने Pathophysiology में बताया था फाइव अल्फा रिडक्टेज एंजाइम के बारे में। वो एंजाइम क्या करता है, डीएचटी का फॉर्मेशन करता है। तो ये ड्रग्स क्या करती है, उस एंजाइम को ब्लॉक कर देती है, जिस वजह से क्या होगा, डीएचटी का फॉर्मेशन नहीं होगा। और डीएचटी का फॉर्मेशन नहीं होगा तो सेल्स की ग्रोथ भी ज़्यादा नहीं होगी प्रोस्टेट ग्लैंड में। समझ गए। अब बात करें अपन मेडिकल मैनेजमेंट के बाद सर्जिकल मैनेजमेंट की, तो इसमें फर्स्ट वन है ट्रांसयूरिथ्रल रिसेक्शन ऑफ प्रोस्टेट। इस प्रोसीजर में किया क्या जाता है, जैसा इसके नाम से पता चल रहा है, ट्रांसयूरिथ्रल, जो यूरिथ्रा है उसके थ्रू इसमें जो इंस्ट्रूमेंट है उसको इंसर्ट कराया जाता है, और वो यूरिथ्रा के थ्रू इंस्ट्रूमेंट को कहाँ ले जाया जाता है, प्रोस्टेट ग्लैंड में। और प्रोस्टेट ग्लैंड में ले जाने के बाद वहाँ पे जो एबनॉर्मल टिश्यू की ग्रोथ हुई है उसको रिमूव कर लिया जाता है। तो समझ गए प्रोसीजर। नेक्स्ट इसके बाद सर्जरी आती है प्रोस्टेक्टमी। ये एक ऐसी प्रोसीजर होता है जिसमें प्रोस्टेट ग्लैंड को कम्प्लीटली रिमूव कर लिया जाता है, उसको बोलते हैं प्रोस्टेक्टमी। और थर्ड वन एक यहाँ पे सर्जिकल प्रोसीजर आता है वाटर वेपर थर्मल थेरेपी। ये एक नया प्रोसीजर है। अब इसमें करते क्या है कि एक नीडल को इंसर्ट कराते हैं प्रोस्टेट ग्लैंड में, और उस नीडल के थ्रू प्रोस्टेट ग्लैंड में स्टीम या भाप को इंसर्ट कराया जाता है। वो भाप क्या करती है, जो भी एबनॉर्मल टिश्यूज़ की ग्रोथ हुई है, जो सेल्स ग्रोथ हुई है, उन सेल्स को ये स्टीम किल कर देती है, नेक्रोसिस कर देती है। ओके, इसके बाद क्या होता है कि जो भी स्वेलिंग वहाँ पे हुई है, जो सेल्स की ग्रोथ हुई है, वो वापस से नॉर्मल हो जाती है, श्रिंक हो जाती है। बात कर लेते हैं अपन इसके नर्सिंग मैनेजमेंट की। तो इसमें फर्स्ट पॉइंट है on admission assess the vital signs of patient. जब पेशेंट को एडमिट किया जाता है तो सबसे पहले उसके वाइटल साइंस को हमें एसेस करना है, जो कि ज़रूरी होता है। सेकंड वन है classify the treatment regarding doubts of patient and family members. अब जो भी पेशेंट आया है और जो उसके फैमिली मेम्बर्स हैं, उनके मन में बहुत से डाउट्स रहते हैं ट्रीटमेंट के रिगार्डिंग, जो उनको प्रॉब्लम हो रहा है उसके रिगार्डिंग। तो नर्स का ये काम होता है कि वो उनके जो भी डाउट्स है वो क्लियर करे। नेक्स्ट वन है यहाँ पे मॉनिटर वॉइडिंग पैटर्न। जो पेशेंट है उसका वॉइडिंग पैटर्न एसेस करना है कि वो कितनी बार यूरिन पास आउट कर रहा है और कितना यूरिन उसको आ रहा है, कितना नहीं आ रहा है, तो वो हमको मॉनिटर करना होता है। Second one watch for bladder distension. अब यहाँ पे ब्लेडर डिस्टेंशन का भी पता लगाना, अगर अंदर ज़्यादा यूरिन कलेक्ट हो रहा है, ब्लेडर पे प्रेशर पड़ रहा है, डिस्टेंशन की प्रॉब्लम है, तो ऐसी कंडीशन में कैथेटराइजेशन करना ज़रूरी है ताकि जो भी अंदर यूरिन कलेक्ट हो रखा है उसको बाहर निकाला जा सके। ओके, नेक्स्ट वन है क्लोजली मॉनिटर यूरिन आउटपुट। अब पेशेंट का जो यूरिन आउटपुट है उसको क्लोजली मॉनिटर करते रहना है। Next one administer analgesics as prescribe. अब यहाँ पे जो पेशेंट को प्रेशर की वजह से पेन भी रहेगा तो उसके लिए एनाल्जेसिक्स देनी है ताकि पेन रिलीव हो जाए। नेक्स्ट वन है maintain fluid and electrolyte level. अब पर्सन का जो फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट लेवल है इसको भी मेंटेन करके रखना ज़रूरी है। नेक्स्ट वन है एसेस साइंस ऑफ इन्फेक्शन। अगर UTI के चांस है, अगर ऐसे कोई साइन दिख रहे हैं जिनसे पता लग रहा है कि इन्फेक्शन भी हो सकता है तो उनको एसेस करते रहना है। नेक्स्ट वन है teach patient and family members for measures like lifestyle diet after surgery. अब सर्जरी होने के बाद हमारा जो नर्स रहती है उसका काम ये रहता है कि वो पेशेंट और फैमिली मेम्बर्स को जो भी आगे का ट्रीटमेंट देना है, जो रिहेबिलिटेशन प्रोसेस देनी है, जो डाइट वगैरह देनी है, उसके बारे में अच्छे से समझाना है, किस तरह से ड्रग्स देनी है, कौन कौन सी ड्रग्स देनी है, किस टाइम देनी है, ये सब अच्छे से फैमिली मेम्बर्स को बताना है। और लास्ट पॉइंट है यहाँ पे advice for follow up care. और ये भी एडवाइस देनी है कि आपको टाइम टू टाइम चेकअप के लिए आना है। जब आपकी ड्रग्स ख़त्म हो जाए या कोई प्रोसीजर करवाना हो तो आपको हॉस्पिटल आना ज़रूरी है। तो ये एक टॉपिक के बारे में बात हो गई और ये टॉपिक कंप्लीट हो गया। अगर आपको इसमें कोई भी दिक्कत हो तो कमेंट करके पूछ लीजिए। Thank you.